हेलो प्रेंट्स वेल्कम तो माँ चैनल मोरिस सर्च लेक्चर आज मैं आपको नाइंध क्लास का एक चैप्टर है ट्राइंगल जिसकी एक्ससाइज का सेविन पॉइंट वन का हम लोग कुश्चिन नम्र सिक्स्ट डिसकस करेंगे देखिए कुश्चिन नम्र सिक्स्ट में है यह इसने मैं दोन पर ड्वल डैश बनाया हुआ है यह पैचा नहीं यहापर दोनों पर सिंगल डैश है यह दोनों एक डूसरे के एक ट्क वल है यह डवल डैश है यह दूसरे के एक आपको शो करना है कि B C D E के एक्वाल होगी B C जो है वो D E के एक्वाल होगी यह प्रूब करना है आपको चलिए तो सबसे पहले देखिए Given क्या Given है आपको इतनी सारी चीज़ है Given है फिर से लिखनी पड़ेगी आपको A C is equal to A E A B is equal to A D And Angle B A D A C is equal to Angle E A C यह आपको सारी चीज़ है लिख दी फिर से जो given थीव है दीगे question में से क्या प्रूब करना है आपको To To हमें प्रूब करना है कि B C जो है वो D E के एक्वाल है यह दा देखा है चलिए Construction कुछ हुआ है बिलकुल नहीं हुआ है तो prove देखे सबसे पहले आप target यहाँ पे set का लिजे अपना कि हमें करना क्या है तभी यह question हो पाएगा मैं आपको डंक से इसके अलग-अलग figure निकाल के भी समझा लिता हूँ कैसे होगा देखे यहाँ पे हमें B C equal करनी है तो यह तो confirm होगे कि B C side हमें चाहिए अब B C side आने के लिए आप पहले triangles को choose करना सीखे कि triangles कौन से लिए जाते है और कैसे लिए जाते है main चीज ट्राइंगल है B C side लाने के लिए मुझे कौन सा ट्राइंगल लेना पड़ेगा A B C देख लीजिया A B C के अलागा कोई triangle है यही नहीं जिसमें B C आप लाकर के congruency proof कर दे B C side के लिए मुझे triangle कौन सा चाहिए गा A B C देख पारे A B C A चाँ D E side के लिए कौन सा चाहिए गा A D E तब इतो बन पाएगा triangle क्योंकि D और E के endpoints को A join कर रहा है देख लीजे लास्ट में A तो यहाँ पर triangle कौन सा चाहिए गा A D E यानि कि यह तो clear हो गया कि A B C और A D E triangle में हम लोग congruency लगाएंगे इन triangle A B C and triangle A D E यह मैंने लिख लिया A B C and A D E triangle लिख लिए चलिए लेकिन आप समझ में नहीं आ रहा था कौन सा कैसे है कभी भी आपको ऐसे figures मिले जो बहुत complicated से होते है समझ में नहीं आ है तो उन figures को अलग-अलग कर लिजे मैंने पहले भी दिखाया था मैंने इसी exercise का question number 2 जो यहाँ पर आपको post किया था टू में भी मैंने अलग-अलग figures जो उसके बना के दिखायते figure अलग-अलग करके उससे clear हो जाता है अब मैं इसमें भी यह करूँगा देखें मैं ABC और AD यह triangle को अलग कर दूँगा ABC कैसा बना यहाँ बना लिए यह ना ABC इसी की तरह बना यह ABC तो मैंने इसका चोटा सा पाट यहाँ निकाल लिया और देखें AB पर one dash है AB पर यह नहीं की यह और AC पर कितने है double dash है यह रहे AC पर तो आप भी लगा दीजे दो ठीक है और यह बीच में यहाँ पर angle लेकिन पूरा आ नहीं रहा है दूसरा देखें ADE ADE कैसे बन रहा है ADE कैसे बन रहा है ADE कैसे बना यह से बिलकुल ADE पर one dash है आप भी बनातीजे AE पर double dash है AE पर double dash clear अब हम इनमें confinancy लगाने की कोशिश करेंगे क्योंकि इस figure में देखना थोड़ा complicated हो रहा है लेकिन इसमें बहुत clear हो जाएगा देखिए AV side triangle ABC में जो AV side है वो triangle ADE की AD के equal है हैं दोनों एक दूसरे के equal चाली यह तो side मिल गई इसका मतलब एक side AV AD के equal है अच्या इसी की जो AC side AC वो AE के equal है yes double dash का रहा है वो भी मिल गया देखिए जब दोनों आपको side में ली रहेंगे यहां भी side to side तो यह confirm हो चुका है कि यह तो एक side लाओ लेकिन BC और D यह तो दूसरे के equal है अब बस आपके पास एक ही रास्ता बचा है option बचा है आप angle को लेके आईए तो दो sides के बीचों हमेशा angle को बीच में लाना पड़ता है side angle side लगाने के लिए तो मुझे side angle side property लगाने के लिए angle prove करना पड़ेगा इसका मतलब angle BAC और angle DAE लेकिन यहां पे हमने देखा BAC angle तो equal है नहीं BAC तो DAE नहीं है या पूरा naming क्या इसका BAC चाहिए अब मैं इस फिदर में गया तो BAC तो मेरे पास ये वाला angle था पूरा complete BAC यहां तक जा रहा है ये पूरा complete लेकिन मेरे पास है कितना सिर्फ इतना part है तो मुझे ये वाला बीच में जो angle आ रहा है ये वाला angle ये ये angle ये मुझे चाहिए इसका मतलब तो मैं क्या करूँ फिर ये angle का naming बताइए पहले naming क्या है angle D, A और फिर उसके बाद C क्या naming है D, A, और C देख पा रहे है यानि कि D, A, C angle ये जो बीच में आ रहा है इसकी मुझे जरूवत पढ़ रही है अगर ये angle मैं इसमें add कर दूँ जो अंदर मुझे दिया है तो ये मेरा पूरा complete B, A, C angle बन जाएगा बन जाएगा चलिए इसका मतलब समझ में आ गया कि ये यहां पे बाद में ऐसा कुछ operation हम करेगी तो सबसे पहले अब मैंने आपको इतना यहां पे target set कर दिया है आप इसे पहले लिग लीजिए देखिए ABC का AB जो triangle ABC है इसका AB इसके किस side के equal है AD के equal है ठीक है कहां से आया ठीक आप देख भी सकते हूँ पर यहा AD के equal है दूसरी side लीजे चलिए ये वाली AC is equal to AC किसके equal है AE के ये भी कहां से आया ठीक है AND एक और angle equal है आपको ये रहा angle BAD is equal to angle किसके equal है angle CAE के CAE के ये भी आपको given है ये भी चीज़ आपको given है ये रहा BAD angle EAC EAC बोलिए या CAE बोलिए एक ही बात है angle A बीच में आ रहा है बस ये angle चाहिए ठीक है अब देखिए फिर से अपने target पे हम लोटते है मैंने अभी अभी आपको बताये कि मुझे यहाँ पे BAD angle दिया है रहा BAD लेकिन इससे मेरा motive तो clear नहीं हो पारह रहा कोई बात नहीं है मैंने यहाँ पे add कर दिया क्या angle DA C angle DA C मैंने यहाँ पे add कर दिया इस वाले में DA C लेकिन हम कोई भी चीज अगर LHS में करते हैं तो हमें RHS में भी करनी पड़ती है चाहिए plus चाहिए minus चाहिए multiply वरना equation balanced नहीं रहेगी तो मैंने अगर DA C यहाँ पर add किया है तो मैं यहाँ भी add करूंग ऐसे ठीक है angle DA C अच्छा यह क्या बन गया टोटल BAD एक तो यह एंगल है BAD और X DA C DA C एक ही वाला एंगल complete दोनों को मिला करके addition करके क्या बन गया B A C देखिए आगल पूरा B A C यहाँ देखिए इसमें तो आगया यहाँ से दोनों को addition करके B A C और यही एंगल मुझे चाहिए ता पूरा B A C तो मैं इसे क्या लिख सकता हूं एंगल B A C अच्छा लेकिन अब इन्हें add करिया C A E यह वाला एंगल दिया है दो मैट के लिए सब रब कर देता हूं ताके आगको ज़्यादा सोच गाए यहां से ठीक है चलिए C A E यह रख C A E यह एंगल दिया है और इसमें D A C D A C यानि कि यह वाला एंगल हमने इसमें add कर दिया जादा दोनों को add करिए this plus this कितना बने का total D A E और देखिए यह एंगल मुझे चाहिए था D A E यह रहा आगया पूरा आगया D A E यहां इंगल दोनों को add किया न यह रहा एंगल D A clear तो कौन सी प्रोपरटी लग कही है मैं देख सकते हैं आप आसा नहीं से side angle side S A S therefore triangle ABC congruent to triangle ABC जो है congruent to हो गया किसके D A E के ठीक है यह दोनों triangle से एक दूसरे के क्या हो गया congruent ABC एक दूसरे के D A E के यहां पे congruent हो गया by SAS rule SAS rule से SAS rule बोल लीजे के SAS congruency side angle side से ठीक और अगर यह दोनों triangles congruent है तो इनकी जो corresponding side है मतलब BC और DE एक दूसरे के equal हो जाएंगी यहनकी BC is equal to DE by CP CT corresponding parts of congruent triangle से BC DE के equal हो जाएंगी